2022। ये कई मायनों में आपके लिए बहुत ही अहम परीक्षा है, क्योंकि इसी पेट के स्कोर से जो UPSSSSC PET 2022 है, इसी के स्कोर से आप 2024 चुनाव से पहले जितनी भी उत्तर प्रदेश की सिविल की ग्रुप-C की वैकेंसी निकलेंगी, उनका, उनमें आप मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन UPSSSC PET 2022 के मार्क्स या उनके नंबरों के आधार पर ही कर सकेंगे। तो जो आप ये भी आप सभी जानते हैं कि इसकी जो एग्जाम डेट है वो 15 व 16 अक्टूबर है। दो दिन लगभग चार शिफ्ट में इसका एग्जाम होना है, 15 अक्टूबर और 16 अक्टूबर को। एक दिन इसमें साथ ही शनिवार का दिन है और एक दिन इसमें इतवार का दिन है। तो आप लगभग ये मान के चल सकते हैं कि आपको अब 45 दिन, 45 डेज, और आपका जो टारगेट है वो रॉ मार्क्स का, कम से कम रॉ मार्क्स का टारगेट आपको साथी 85 के तकरीबन रखना है। कोशिश हो 85 के प्लस। UPSSSC PET इतना, अगर हम पुराने उस पर देखें कि जैसा पैटर्न आया था, मान लो पहली बार हुआ हल्का आया, इससे थोड़ा ज्यादा, थोड़ा सा टफ भी आता है, तो भी आप आराम से बिल्कुल अगर आप सब कुछ छोड़ छाड़ के, जैसे कि सब अपने जीवन में तैयारी करते हैं, तैयारी के लिए समय देते हैं, अगर वैसी वाली आप तैयारी कर रहे हैं, गंभीर सीरियस वाली तैयारी, तो आपके लिए स्कोर को इतनी बड़ी बात नहीं है पेट में लाना। मतलब मैं मुख्य परीक्षा की नहीं कहता कि मान लो पेपर कैसा आया कैसा नहीं आया, लेकिन पेट में ऐसा स्कोर लाना कतई भी मतलब अनोखी बात नहीं है। और अगर आप ऐसा स्कोर लेकर आते हैं कि जिसमें आपका रॉ मार्क्स 85 प्लस 85 के आसपास है, तो आप तकरीबन कोई भी उत्तर प्रदेश में ग्रुप-C की वैकेंसी निकले तो आप उत्तर प्रदेश की प्रत्येक सिविल डिपार्टमेंट जो UPSSSC कराता है, ग्रुप-C की जितनी भी वैकेंसी होंगी जो कि आने की चांसेस हैं, जैसे कि आप देखेंगे लेखपाल की नई भर्ती भी आएगी, गन्ना पर्यवेक्षक ये भी साथ एक नई भर्ती आएगी, गन्ना पर्यवेक्षक आदि, कुछ कृषि से संबंधित भी इसमें कुछ नई भर्ती आएंगी, कुछ आपका जो ये लोअर पीसेस इत्यादि के पद थे उसमें कानूनगो की उम्मीद है कि कानूनगो के कुछ पदों पर एक कुछ चाहे कुछ पद आए, लेकिन 2024 से पहले, मतलब जब इसका स्कोर कार्ड आपके पास आएगा दिसंबर के आसपास, 15-16 अक्टूबर पेपर है, दिसंबर में आपके पास इसका स्कोर कार्ड आएगा। मान लेता हूं अगर स्कोर कार्ड 15 दिसंबर, 15 दिसंबर के आसपास भी आया, तब भी आम चुनाव 2024 में जो होंगे उससे पहले वाली ये भर्ती होगी। जितनी भी भर्ती उत्तर प्रदेश में खूब सारी निकलेंगी, जिनमें आप UPSSSC PET 2022 के स्कोर से मुख्य परीक्षा में बैठ सकते हो। कानून हो गया, स्कूल कॉलेज के जो क्लर्क होते हैं, स्कूल कॉलेज जो क्लर्क थे वो वाली वैकेंसी हो गई। ये सारी की सारी वैकेंसी आप अच्छे से याद रखिएगा, ये किसके द्वारा भरी जानी है, ये साथी ये सारी की सारी वैकेंसी जितनी भी इसके होंगी, ये आपकी UPSSSSC PET से ही, UPSSSC PET से ही साथी इसका निकलना। इसमें मोटे तौर पर अगर आप देखेंगे, मोटे तौर पर अगर आप इसमें निकाल के देखेंगे तो एक इसमें आपका आ जाता है कृषि प्राविधिक गन्ना पर्यवेक्षक और उसकी समान योग्यता वाले पद। इसके अलावा इसमें आ जाता है कनिष्ठ सहायक, जूनियर असिस्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा, कनिष्ठ सहायक के भी पद हैं, जूनियर असिस्टेंट जिसे बोलते हैं, वो पद भी आपके पेट इसी के स्कोर पर। एक जो स्टेनो होता आशुलिपिक जिसको बोलते हैं, ये पद भी आशुलिपिक इत्यादि के पद भी इसी के आधार पर आपके होंगे। इसके अलावा प्रयोगशाला जो ये प्राविधिक इत्यादि होते हैं, लैब असिस्टेंट इत्यादि, इसके पद भी इसी के आधार पर फिल किए जाएँगे। तो मोटे तौर पर आप ये कह सकते हैं कि आपके पास वैकेंसी और भी कई प्रकार की कई सारी होंगी, लेकिन इसमें सबसे अहम, जब आप इसको पूरे को अच्छे से समझोगे तो एक चीज आपके दिमाग में तुरंत आ जाएगी कि भैया आप मुख्य परीक्षा तो तब दोगे ना जब आपके पास पेट का अच्छा स्कोर होगा। तो ये पहली चुनौती है, ये आखिरी चुनौती नहीं है, लेकिन पहली बहुत अहम चुनौती है। नहीं तो बहुत बच्चे लेखपाल का इस बार पेपर नहीं दे पाए थे स्कोर कम होने के कारण। जितनी वैकेंसी घटती है उतनी ही आप देखेंगे कि स्कोर जो पेट का जो मेरिट लगती है, पेट का स्कोर वो बढ़ता जाता है। लेकिन ये एक सेफ स्कोर है 85 के आसपास इसमें। अब 45 डेज में पढ़ना आपने शुरुआत से शुरू कर दिया होगा, 80, जब 45 आ जाती है दिन तो तब किस प्रकार से, तो इसमें ना अगर अभी भी आप 45 दिन में इस चुनौती को पार करना चाहते हैं तो इसमें मैं कुछ सब्जेक्ट आपको बता देता हूं जो आपको बहुत ज्यादा अहम रोल अदा करेंगे। डेली डेली थोड़ा थोड़ा समय देकर आप उनसे निपट सकते हैं अगर अभी भी आपने पढ़ाई शुरू नहीं की है तो। इसमें साथ ही सबसे पहले आ जाता है आपका 20 नंबर का जो ग्राफ और टेबल वाले जो क्वेश्चन है, ग्राफ व टेबल, अगर आप इन्हें छोड़ देंगे तो आप ऐसा समझिए कि 20 नंबर तो आपके वैसे घट गए। एक दो ग्राफ दो टेबल तो चार हो गए, प्रत्येक पर पाँच क्वेश्चन, एक टेबल दी गई होगी पाँच क्वेश्चन उस पर। तो ऐसा समझो अगर आप इसे छोड़ दे तो इसको तैयारी नहीं करते, अच्छे से प्रैक्टिस नहीं करते, जबकि इसमें प्लस माइनस गुणा भाग होता है, ज्यादा इसमें गणित लगाने की आवश्यकता नहीं होती है, ज्यादा से ज्यादा हार्ड पूछेगा, औसत निकालने के लिए पूछ लेगा। तो ये 20 नंबर आपके ऐसे सेट है, छोड़ देते हो 80 पे तो आप वैसे आ जाते हो। तो पहली बात तो आपको ये पहला पोर्शन हो गया। जब आप साथी दूसरे पोर्शन पर जाओगे कि भाई इसके अलावा एक दूसरा पोर्शन ऐसा कौन सा है जो आपको मदद करेगा, तो बहुत अच्छे से याद रखिएगा दूसरा पोर्शन अपना हो जाता है हिंदी वाला पोर्शन, क्योंकि हिंदी वाले पोर्शन में क्या है 15 नंबर।
जिसमें साथी दस नंबर तो गद्यांश के हैं, दस नंबर किसके गद्यांश के, और पाँच नंबर इसमें व्याकरण वाले सात आठ टॉपिक हैं, व्याकरण वाले सात आठ। लेकिन इसमें थोड़ी सी बात यह है कि इसमें जितने भी आपके टॉपिक हिंदी में दे रखे हैं, संधि, विलोम, पर्यायवाची, वाक्यांश, लिंग, समश्रुत, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, लेखक रचनाएँ, तो इसमें आप ऐसा समझिए नौ के करीब टॉपिक हैं। और ये टॉपिक थोड़े से जैसे आप अगर संधि करोगे समय लगेगा, लंबा टॉपिक है, विलोम शब्द, बहुत सारे विलोम शब्द पढ़ोगे, वाक्यांश, पर्यायवाची, लिंग, इनमें बहुत सारे शब्द पढ़ने पड़ते हैं। लेकिन फिर भी बाकी के मुकाबले देखोगे, हिस्ट्री, पॉलिटी लेने बैठे, विज्ञान लेने बैठे, तो छोटा सिलेबस मिलेगा। तो दस।